कि अच्छा लोग आज के जो क्लास है इसमें बिक्रम कुमार जी पढ़ाम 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 बहुत सारा पढ़ाम भेज हैं विक्रम कुमार जी स्वागत है बेटा अभी प्रणाम मत कीजिए कि पढ़ाम ही जो है वो क्या हो तो परशान हो जाए है इतना भी परणाम नहीं करना चाहिए सामने वाले को तो हम लोग आज चल रहे हैं 46 नमर्सेट अशे से कल मैंने 47 से पढ़ाया था बच्छे लेकिन ये बीच में एक छूटा हुआ था तो आज उसको कर लेते हैं हम लोग तेके क्या है कुश्चन कर निम्र में से कौन सा एक जोड नहीं है बच्छे तो आपको पता है तकना भी जोड है तकना भी जोड है तक पटेला होता है कोहन नहीं भी एक जोड है और बच्छे घुटना भी जोड है तकना कोहनी घुटना सब जोड है लेकिन गर्दन आपको जोड नहीं है ठेक ना बच्छे गर्दन गर्दन आपका जोड नहीं है बच्छा एकदम याद है कि गर्दन सिर को बाहर से जोडता है गर्दन क्या करता है गरदर में क्या पाई जाती है तो कुछ पेसी आँ पाई जाती है जो इसे खड़ा होने में क्या करता है सहायता करता है पेसी या पाई जाती है ध्यान में रखेगा we लेकिन गर्दन और सर के बीच में जो ज्वाइंट पाई जाती है और मैंने क्या कहा कि गर्दन और गर्दन और सिर एक दूसरे से जुड़ा वह रहाता है जिसको पाईबहौट ज्वाइंट कहते हैं है याद रखता है पाईबहौट ज्वाइंट द्वाइंट आपको खुटि जोड़ कहते है जोरा आपको गर्दन से जुड़ा होता है सिर आपको गर्दन से जुड़ा होता है एक दम याद रखे कौन सा ज्वाइंट तो पाइभाड ज्वाइंट के द्वारा सिर गर्दन से जुड़ा रहता है बहुत अच्छी बात है यह याद रखना बच्चा जुड़ा रहता है किस से पाइभाड ज्वाइंट से ठेक सिर ग आप सेजेस्ट कीजिए कोई बात नहीं है बेटा में हूँ ना मेरे से मिली यहा करके ठेक और आपको वालिम वालिम वालीम टू किताब वॉ एसके खटम होने के बाद वालिम टू मैं पढ़ा दूगा तो रायतार जुड़े वही है सब नुमेरिकल बन जाएगा सुबा में मैं क्लास ले ही रहा हूं तो उसको भी देखी अच्छे से उतना काम कर लिजे तो नुमेरिकल में कोई दिकत होगी नहीं देखे हैं चले बटा आप देखे पैर पैर जो है पैर पैर में कितनी हड़ियां होती है तो पैर में याद रखना है ठीक है आपको कुल मिला करके तीस दुनी साथ साथ अस्थियां होती है साथ अस्थियां होती है एकदम याद रखेगा साथ अस्थियां जुडा रहता है अस्थियां होती है बच्चे किसमें तो पैर में और बच्चा लोग एकदम याद रखेगा सबसे बड़ी हड़ी कौन होता है तो सबसे बड़ी हड़ी सबसे बड़ी हड़ी कौन होगा तो बच्चे सबसे बड़ी हड़ी होता है फीमर होता है फीमर फीमर होता है तो यह बहुत इंपोर्टेंट बराबर कुसन आपसे पूछेगा, आगे बढ़ते हैं, किस प्राक्रतिक घटना में अएस्थितिक विदूत सामिल होता है, बचे, तो बचे, तरित में तरित, तरित मतब होता लाइटिनिंग, लाइटिनिंग बचे, लाइटिनिंग में इस्थिर विदूत सामिल होता है, ला और बचें आपको पता होगा कि आवेसित बादल जब जब पर गिरता है अगदम याद रखें प्रिच्पी पर गिरता है तो गिरता है तो इसे तड़ित कहाते हैं तो इसे याद रखे बच्चा तड़ित कहा जाता है तड़ित कहाते हैं तड़ित कहाते हैं महत्पूरें बराबर आपसे कुछ सें यहाँ पर पूछेगा तड़ित कहा जाता है तो यह याद रखनी या आपको यह चक्रवाद कह सकते हैं बच्चे चक्रवाद क्या होगा तो जब दाब जो है आंत्रिक दाब निमन हो जाएगा आंत्रिक दाब निमन और वाहे दाब क्या होगा अधिक होगा तो वायू की गती बाहर से अंदर के तरफ होती है और इसे ही हम क्या कहते हैं तड़ित चालक का निर्मान किसके द्वारा किया जाता है तड़ित चालक का निर्मान एकदम याद रखेगा तड़ित चालक का निर्मान किसके द्वारा करते हैं तड़ित चालक का निर्मान आपको ठीक है फिर से में रिपीट कर रहा हूं तडित चालक का निर्मान आपको कोपर के द्वारा किया जाता है कोपर के द्वारा करते हैं कोपर के द्वारा किया जाता है बहुत बहुत पूर्ण है बच्छे कोपर के द्वारा किया जाता है किसका तो तडित चालक का निर्मान किया जाता है, कॉपर की द्वारा किया जाता है, ध्यान में रखिएगा, तो कोपर की द्वारा करते हैं, ठीक है, और तडित्य चालक जितना पतला होगा, जितना उसका रेडियस कम होगा बच्चे, उतना ही ज्यादा वह क्या करेगा, आवेस को अपनी उर, खीचने की छमता रखत है, यह ध्यान में रखिएगा, आगे देखते हैं, बच्चे कह रहा है कि एक दूसरे से डी दूरी परिस्थत, ठीक है, M और M, द्रबमान वारी दो बस्तों के बीच लगने वाला आकरसन वाल, डैस के अनुक्रमान पाती होता है, तो बच्चे आप सभी बच्चों को पता ह है, और इसका दूरी के वर्ग का वित्करमान पाती होता है, यह अनुक्रमान पाती होता है, और बच्चा लो अनुक्रमान पाती होता है, और दूरी के वर्ग का वित्करमान पाती होता है, दूरी के वर्ग का वित्करमान पाती होता है, दूरी के वर्ग का वित्करमान पात वर्ग का क्या होगा दूरी के वर्ग का व्यूत क्रामानू पाती होता है एकदम याद रखा है व्यूत क्रामानू पाती होता है एकदम ध्यान में रखे बच्चे पाती होता है व्यूत क्रामानू पाती होता है ये ध्यान में रखनी है तो बच्चे ये दोनों को मिला देंग तो G है सरवात्रिक गुर्त्वाकर्षन नियतांग यूनिवर्सल ग्रविटेशनल कॉंस्टन सरवात्रिक गुर्त्वाकर्षन नियतांग होता है एकदम याद रखेगा गुर्त्वाकर्षन नियतांग होता है और बच्चा लोग एक चीज़ ये भी ध्यान में रखेगा इसका मान होगा 6.67 into 10 to the power minus 11 Newton meter square per kg square होता है एकदम ध्यान में रखेगा हना तो क्या होगा तो वस्तुओं के द्रवमानों का गुनन फल का क्या होगा तो समानपाती होता है तो आंसर हो जाएगा आपको B number ठीक है और बचलो गुर्टवाकर्शन बल जो है ये केबल और केबल आकर्शन प्रकृति का होता है ध्यान में रखेगा गुर्टवाकर्शन बल जो है ये FZ यानि गुर्टवाकर्शन बल है और ये क्या होगा तो ये आकर्शन प्रकृति का होता है, एक पहली बात हो गई, दूसरी बात क्या हो गई? तो बच्चे, यह यह अनंत दूरी और नियूनतम दूरी दोनों के बीच कार्ज करता है, बहुत important है, के बीच कार्ज करता है, यानि आपको, ठेकर, इन्फपने दिस्टेंस और लोर डिस्टेंस दोनों के बीच बीच करता है, यह क्या करेगा? तो function करेगा बच्चे work करता है तो ये ध्यान में आपको रखनी है बार-बार यहाँ पर question आपसे पूछता है कि ये कहां काम करता है तो ये अनंत दूरी और नूनतम दूरी दोनों के भीच कार्ज करने वाला बल होता है बच्चे जो भी बच्चे लाइव देख रहा है तो कम से कम अपने मित्रों दोस्तों को सेर कीजी। इस असेशन को और बच्चे लाइख भी और सब्स्क्राइब भी कर लिजए चैनल को अगर पहली बार आप आए हैं तो लाइब और सब्सक्राइब निस्चित रुप से कीजिए तब मज़ा आएगा बच्चे पढ़ाने में भी मुझे भी और आपको भी पढ़ने में मज़ा आएगा चले देखते हैं बच्चे किस सिती में हम कमरे के ताप पर पानी उबाल सकते हैं देखे हमको पानी उबालना है बच्चे पानी उबालना है तो पानी किस ताप पर उबलेगा तो पानी ताप किस पर उबलेगा उबलने की बात हो रही है बच्चे उबलने की बात हो रही है तो बच्चा लोग यदि यह देखे यह पानी हम इसमें डाल रहे हैं पानी डालेंगे तो पानी डालेंगे पानी को हमने गरम किया पानी को गरम किया तो बच्चे जैसे ही दाब वायमर्लिय दाब के बराबर हो जाए यानि पानी का दाब पानी का दाब ठीक है किसके बराबर हो जाए पानी का दाब किसके बराबर हो जाए तो पानी का दाब बराबर वाइमर्लिय अदाब जैसे ही होगा तो वाइमर्लिय अदाब के बराबर हो जाए माली जी तो पानी क्या होगा वास्पिकरित होना सुरू हो जाएगा ठीक है जल का वास्पी करन होगा बच्चा जल का वास्पी करन होता है जल का वास्पी करन होना लगता है जल का वास्पी करन होता है यानि आपको जल वास्पी करित होने लगेगा जल का वास्पी करन होता है यानि आपको जैसे ही ठीक है आपको पानी क इस प्पर दाब आपके वायंमिलेदाब के बराबर हो गया, तो जल का वैस्पी करण होता है। तो इसका मतलब है उबलेगा, उबलेगा, कब उबलेगा। तो जल उबलता है। बच्चे एकदम concept याद रखना है। जल उबलता है। जल वास्पी करीद कब होगा मैंने बता दिया, जल उबलता कब है, तो आपको वाइमलिय दाब से कम दाब होगा, जल उबलता है कब, तो वाइमलिय दाब से कम दाब पर, वाइमलिय दाब से याद रखना बच्चे, वाइमलिय दाब से किस पर, तो दाब से कम दाब पर उबल होंता है एग डम याद रखे कम अदाब पर अजबास पर बात लिखेंड और खोलत बात थे किया होगा वासर पिकरित होगा वह सिद्सकारопर उस पर बहूंतना बहुत टुस्सार कि बबक्चangi टो बहुत महात-पूर्ण है एक डम है उसको डील कीजिए आप लोग कि निर्जली करण के दौरान समानी सरीर से होने वाला तो कि निर्जली करना कि कितना पदार क्या-क्या निकलता है निर्जली करण में निर्जली करण में क्या क्या निकलेगा तो निर्जली करण में आपको ठीक है सरीर से सरीर से क्या क्या निकलता है सरीर से एकदम ध्यान में रखेगा सरीर से जल जल बहार निकलेगा जल ठीक है फिर क्या निकलेगा सरीर से जल फिर क्या v pests देग्छी कुछ मात्रण में सरकरा भी बहार निकलता एक अधिकत्म मात्रा में भार निकलता है अधिकतम मात्रा में 6 होता है बच्चे अधिकतम मात्रा में 6 होता है इसलिए अधिकतम मात्रा में 6 होता है कौन-कौन सा बच्चे अधिकतम मात्रा में 6 है न ये ध्यान में रखनी है और सोडियम क्लोराड इसका आंसर हो जाएगा ध्यान में रखेगा ये अधिकतम मात्रा में अच्छ होगा और ठीक है सरीर में याद रखेंगे सरीर के सरीर के जल संतुलन के लिए हम क्या करते हैं सरीर के जल संतुलन के लिए हम क्या करेंगे तो ओर्स ओरल रिहाइड्रेशन सॉलुशन का प्रियोग करते हैं और रिहाइड्रेशन सॉलुशन का प्रियोग करते हैं बच solution का वियोग करते हैं, बहुत important है, बराबर आपसे question पूछता है, महत्पूर्ण है बच्छे, महत्पूर्ण है, और बराबर आपसे question यहाँ पर पूछेगा, चलिए देखते हैं, next question, oxygen के एक अनू में कितने परमानू होते हैं, oxygen, oxygen का एक अनू, एक अनू मतलब O2 है बच्छे, कितने परमानू होंगे, तो oxygen, oxygen, यह ठ्रान वायू हम इसको कहते हैं, ठ्रान वायू कहते हैं, oxygen के एक अनू में, दो परमानू हैं, oxygen ध्यान में रखरेंगा, कि oxygen oxygen जैसे ही कहते हैं oxygen के एक अनो में kतने परमानूं थो दो परमानू होंगे और बचलो ठेक है oxygen की खोज oxygen की खोज किस ने किया था खोज सीले और पिष्टले ने किया था सीले और पिष्टले ने किया था ध्यान वर रखेगा सीले और पिष्टले ने किया था पिष्टले ने किया था किस की खोज तो oxygen की खोच सीले और पिछले ने किया था जना oxygen किस वर्ग का तत्व है तो oxygen जो है बच्चे इसे oxygen oxygen चलकोजेन वर्ग में रखा जाता है oxygen याद रखना बच्चा oxygen ठेक है उपचायक अनु है बच्चे बहुत महत्पूर्ण है आगे देखते हैं किस तत्व का अस्टक नियम लागू होता है किस तत्व तक अस्टक नियम लागू होता है देखें अस्टक नियम ने दिया था अस्टक नियम किसे ने दिया था तो अस्टक नियम ने दिया था न्यू लैंड ने दिया था महत्पूर्ण है बच्चे यह नियम केलसियम तक या केलसियम तक लागू होता है केलसियम तक लागू होता है और होता है केलसियम तक लागू होता है और इस नियम में अगर हम बात कर लें बचे तो पर्थम तत तुझा है है और अंतिम तत तुझा है थोरियम होता है तो कहां तक लागू होगा केलसियम ताकि यहनियम लागू होता है, तो महत्पुर्ण बातें हैं, और बार-बार यहां से कुस्षन आप बच्चों को पूछता है, ठीक है न, यह ध्यान में रखेगा, अच्छा कोबाल्ट, फेरस, कोबाल्ट और निकल, फेरस, कोबाल्ट और निकल, बच्चे ये नवे वर्ग क ठाप है और इसकी परमानु सेंख्या कितनी होती है बच्चे 27 होता है 일 क्या हुआ तो बच्चे सब नहीं होता है और यह चा रहा दाकि और प्रथम बड़का तथो चारı तो है और किस वरका तो ऐसाथ तत्व है तो आक्सीजन तो मैंने बताया ही तो बच्छे ऑक्सीजन स्वल में वरका तत्व होता है नेक्ष कोसन दिखते हैं करा एक योगे कानुसूत्र त्वे कान नाम बताई तो योगे कानाम कुछ भी हो सकता बच्छे ठीकर C2H6O है है न ये देखे दो तरीके का कंपोंट इसमें बनता है एक बन गया CS3 CS3 OCS3 इसको क्या बोलते है तो डाइ मिथाइल की टोन बोलते हैं ये डाइ मिथाइल इथर बोलते हैं डाइ मिथाइल इथर कहा जाता है डाइ मिथाइल इथर कहते हैं और दूसरा क्या हुआ बच्चा दूसरा हो गया तो तेक है C2H5OH इसको बोलते है इत थाईल अलकोहल एंधाय एंधायल कहा जाता है तो एक ही रिखे आनसूत्र है उसके दो यूगी हम ने बना लिया और इसको और दूसरे का क्या है तो बच्छे पॉजे यह आिस सूमर है पॉजेस फंचनल इसours है तो आइस अमर है आफिरjadiा सिद्ग के भिन wp होने के कारण इसने आपको सवाव्यव का निर्मान किया जिसको हम फंशनलील इसमर कहते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा डाय मिथायल इ würdha और जाद रखेगा डाय मिथाय या इथायल इачन ऐतर या इथायल इलकोहल को must मयू पिएक नाम क्या होगा इसका इधेनॉल होता है बच्aman इतेनॉल होता है तो महत्पूर्ण है चले अगला कुशे देखते है चले कर रहा है अगला कुशन आपको आईए बच्छे किसी वस्तू को अनन्त और किसी अवतल लेंस के आप्टिक सेंटर पर रखते हैं अवतल लेंस बोल रहा है बच्चे किसी वस्तु को अनन्त और किसी अवतल लेंस के आप्टिक सेंटर के बीच रखते हैं बच्चे आपको पता है कहीं भी रखेंगे अनन्त पर रहता तो focus पर प्रतिविम बनता और अनन्त और focus के बीच है तो हमेशा प्रतिविम का निर्मान कहा होगा तो अन्त आपको optic center और focus के बीच होगा कैसा होगा, तो बच्चे हरास्रित होगा, और कैसा होगा, तो छोटा होगा, और कैसा होगा, तो बच्चे आभासी होगा, यानि ठेक, आपको याद रखेगा, कि आवतल लेंस के द्वारा, आवतल लेंस के द्वारा, आवतल लेंस द्वारा, हमेशा, लेंस द्वारा, हमेशा कैसा प्रतिविम बनेगा द्वारा हमेशा ठीक है आपको आभासी हमेशा आभासी ठीक है एक बात हो गया छोटा आभासी छोटा ठीक है सीधा और क्या बच्चा सीधा और कैसा बच्चा ठीक है तो ओ एवंग एफ के बीच प्रतिविम का निर्बान होता है ओ एवंग किसके ब तो O और F के बीच प्रत्विम बनता है तो यह ध्यान में रखेगा हमेशा छोटा आकार का प्रत्विम बनेगा बच्चा एकड़म सिंपल है यही यही उत्तल लिंस रहता तब आपको प्रारूप बदल जाता बच्ची लेकिन अब तल लिंस अगर है तो अब तल लिंस में हमे रखिएगा तो रासित यानि छोटा हो जाएगा आगे बढ़ते बटा निमलखित में से कौन सा एक आख का विकार है गठिया गठिया में क्या होगा तो जोडों में यूरिक एसीड की मात्रा बढ़ जाती है यूरिक एसीड की मात्रा बढ़ जाती है यूरिक एसीड बढ़ जमना जिसके कारण मत सरदर्द करता रहेगा पीलिया जॉन्डीस हो गया बच्चा क्या हो गया जॉन्डीस जॉन्डीस जो है जॉन्डीस ठेक है इसको क्या बोलते हैं तो बच्चे पीलिया बोलते हैं और ये क्या होता है तो रक्त में रक्त में बिलरुबीन की मत्रा बढ़ मारती है, बिलरुबीन की मात्रा क्या होगी? बढ़ जाती है जिसके कारण आपको क्या होगा? जौन डी स्विरोग हो जाता है ठीसीशचे काई से ध्यान में रखना है? ले निकट की वस्तु अच्छी लेकिन लेकिन दूर का खराब होता है निकट की वस्तु क्या होगा अच्छी ठीक है निकट की वस्तु अच्छी दिखेगा और दूर का वस्तु क्या होगा खराब दिखेगा दूर दूर दृष्टी क्या होगी प्रभाबित होती है इसका निवारण कैसे करेंगे इसका निवारण अ अवत्तल लेंस के चसमें द्वारा इसका निवारण करते हैं बच्चे तो विकरम कुमार जी सही है बटा साइनस गडबड है तो निकट द्रिष्टी दोस्त आख का विकार होगा है ना आगे देखते हैं रक्त को धमनियों से सिराओं में जिन सुक्ष्वन न लिकाओं के द्वारा रक्त को धमनियों से सिराओं में जिन सुक्ष्वन न लिकाओं के द्वारा ले जाया जाता है उन्हें क्या कहा जाता है तो कैसी काई कहते हैं capillaries, capillaries capillaries कहा जाता है बच्चे, कैसी काई कहते है धमनी, धमनी में क्या होता है धमनी मतलब और्टरी होगा सुद्धरक्त का प्रवाह होता है, मोटा होता है दाव अधिक होता है, सुद्धरक्त का प्रवाह होगा यहाँ पर सुद्रक्त का प्रवा होगा और क्या होगा बच्चा? तो यहाँ पर दाब दाब क्या होगा? दाब अधिक होता है दाब अधिक होता है और बच्चे ठेका मोटा होता है काफी मोटा होगा मोटा होता है ठेना? अब देखे सीरा क्या होगा इसमें असुद्रक्त का प्रवा होता है सीरा में असुद्रक्त का प्रवा होता है और इसमें दाब भी कम होगा असुद्रक्त का प्रवा होगा दाब कम होगा यहां पर दाब कम होता है और बच्चा लोग दाब कम होगा यह पतला होगा पतला पतली होती है बच्चे चार से पाँच अगर है ये क्या है तो दुर्बल अमल है देखे दुर्बल अमल कहां पर है दुर्बल अमल बच्चे सार्व भॉमिक सुचक को याद रखे सार्व भॉमिक सुचक कि ये क्या होता है तो बच्चे सार्व भॉमिक सुचक रंग द्वारा आपको परिवर्तन द्वारा क्या करेगा तो रेंग परिवर्तन द्वारा ठेक आपको प्रबल अमल यानि आपका क्या हो गया strong acid, निर्बल अम, तो weak acid, निर्बल अम, फिर क्या बच्चा, निर्बल अम, फिर क्या आपको प्रबल छारक, यानि strong acid, प्रबल छारक और निर्बल छारक के विशे में जानकारी देता है, निर्बल छारक, निर्बल छारक का पता लगाता है, छारक का पता लगाता है, बच्च यदी सारभामिक सूचक में ध्यान में रखना बच्चे सारभामिक सूचक में अगर क्या हो जाए तो बच्चे सारभामिक सूचक में ध्यान में रखेगा भी आई ठेका वाइलेट वाइलेट और इंडिगो कलर होता है तो इसका मतलब है प्रबल चारक है प्रबल चारक है और उसी तरह से बढ़ते जाएंगे बच्चे सारभोमिक सुचक में आपको ठेका रंग में परिवर्तन द्वारा आप क्या पता कर सकते हैं कौन प्रबल आमल तो साथ से गैरा के बीच होगा अगर प्रबल अमल है तो इसका जीरो से लेकर के चार के बीच में होता है तो यह द्यान में रखे आगे बढ़ते हैं किसी परमानू की डैस में मौझूद एलेक्टोनों के संजोजी एलेक्टोन के रूप में जाना जाता है तो परमानू के यह देखिए बच्चे यह क्या है कारवन है कारवन का परमानु संख्या चोडियम है सोडियम का परमानु संख्या ग्यारा है और बच्चे कारवन का दो चार और बच्चे दो आठ एक है तो अन्तिम काक्षा में जितने एलक्टोन होते हैं उसी एलक्टोन को हम क्या कहते हैं त सितत्य के परमानू के अंतिम कछ्छा में उपस्थित इलक्टून की संख्या को हम क्या कहते हैं तो बच्चे हम संजोजी इलक्टून कहते हैं वायतम कोस में उपस्थित इलक्टून की संख्या को संजोजी इलक्टून कहा जाता है चले यहां देखते हैं क्या कहा रहा है कुस बिजली प्राप्त करेंगे बच्चे तो जनेरेटर के टर्वाइन से आपको पता है पृत्वी के अंदर क्या होता है उच्छे दाप पर भाप में इसको हम बदलते हैं यानि हाइयर प्रेशर पर हाइयर प्रेशर पर क्या होगा हाइयर प्रेशर पर हम क्या करते हैं तो बच् बदल जाता है एक्दम ध्यायन मेरं के बदल जाता है और फिर जाकर उसका मुशक व्हुप हम लोग किसमे करते हैं तो प्रिदमिक के अंदर मौथुत गरन चंटानों के विजली पैदा में की जा सकती है उच्चे दाव भाप में बदल जाता है तो बच्चे ध्वानी के बादलों और भूमी ने बच्चे बादलों से एक बहुत बड़े बादल से ध्वानी के बार बार परिवर्ता से बच्चे होता क्या है? ठीक है, होता क्या है, कि जब ध्वनी, ठीक है, आपको क्या होगा, तो बार बार टकराएगा, बच्चे ये देखे, ध्वनी अलग-अलग परावर्तक सता है, एक बार बार बादल टकराया, उसके बाद ध्वनी उत्पन हुई, और ये ध्वनी बहुलित परावर्तन होता है, इस घटना को हम क्या कहते हैं, तो बच्चे अनुरनन कहा जाता है, अनुरनन, रिवर्विरेशन, इंगलिस में क्या बोलते हैं, रिवर्विरेशन कहते हैं, जिसके कारण, रिवर्विरेशन के कारण ही, आपको क्या होता है, तो गडगड़ाहट उत्पन होता है, तो ध्वान होता है एकदम धियान में रखेगा गढ़ कपन होता है यह महत्पूर भराबर आप से क्वेस्टन पूछेगा कि कैसे गढ़ गढ़ हूट होता है तो बच्चे जब ध्वानी के द्वानी क्या होगा बारबार परावर्तित होगा और वपस पुना सुनाई देगा तो उसे ही उ बचे कोईल फेमस है कोईल क्या करता है तो किसके किसके माति में देता है घुसला में अंडा तो कववा के घुसला में कववा के घुसला में अंडा देता है अपना अंडा अपने घुसले में नहीं देता है बचे कोवा के घुसले में देगा कोवा उसको पालता है चले जब सा पहिया के गती को रोग देगा, तो बचे घर्षन बल लगेगा, पहिया के पैड में क्या होगा, तो घर्षन बल लगता है, जिसके करन पहिया क्या करता है, तो रुक जाता है, तो याद रखना है, घर्षन बल लगता है, यहाँ देखे कहां पर घर्षन बल है, तो पैड और के बिज घर्शन बल याद रखना है घर्शन बल वस्तू के गती का विरोध करता है घर्शन बल क्या क्या होता बच्छा घर्शन बल सबसे पहले और सनरक्षी बल होगा और ननकंजर्वेटी फोर्स होगा असनरक्षी बल है ठीक है आपको क्या करेगा वस्तू के गती का विरो बेसकों के संपर्क तल पर लगता है, बज़ें, ब्राबर ये कुस्सन आपसे पूस्था है, कहां लगेगा, तो दो बस्तों के संपर्क तल पर लगता है, पैड और रिम के बीछ का घर्शन, बल क्या क जिए का करेगा, तो पहिय की गति को रोक लेगा, आगे बढ़ते हैं, निम्ले से कौन सा पदाठ तम्बाकू में मौजूद होता है? बचचे, आपको पता है? मौर्फीन जो है, यह किसमे होगा? तो पॉपी में होता है, आपको क्या कैसकते हैं? तो हईसीस, गाजा, यह सब बोलते हैं. तो उसमें मौर्फीन पॉडाय जाता है. दायक पदार्त है बच्चे ये ध्यान में रखेगा क्याफीन कौफी में पाया जाता है क्या होगा क्याफीन पाया जागा निकोटीन तंबाकू में पाया जाता है तंबाकू में पाया जाता है तो निकोटीन किसमें पाया जागा तंबाकू में तोग नो टोबैको डे नो टोबैको डे कहा जाता बच्छे तबाकू को मना करने वाला दिन कहा जाता है नो टोबैको डे है ना आगे देखिए इस बात की खोज किस ने की थी कि मच्छड मलेरिया फैलाता था सर रोणाल्ड रोज ने किया था, मच्छड मलेरिया फैलाता, कौन सा मच्छड बच्चे, То मादा एनो फिलीज, मच्छड आपको क्या करेगा, तो रोग फैलाने का काम करता है बच्चे, ते ये ध्यान में रखेगा, और बच्चे मच्छड से जब रोग हो जाता है तो सबसे ज़्यादा प्रभावित कोन होगा तो तिल्ली या आपको रक्त कोसिकाएं प्रभावित होती है बात पूर है चलिए बहुत अच्छी बात है कारख कुछ दिनों से खुले रखे जाने पर चांदी की बनी बस्तुएं डैस के बनने की वज़े से काली हो जाती है बच्चे ये सिल्वर सल्फाइड बनाएगा AG2S बनाता है जिसके करण वह क्या होगा काला हो जाता है चांदी का बरतन क्या होगा काला हो जाएगा किसके बनने के करण तो सिल्वर सल्फाइड इसका आयस्क होता है या इसका आयस्क एक और महत्पूर्ण होता है अर्जेंट टाइट बच्चे अर्जेंट टाइट हॉर्न सिल्वर इसका मुख आयस्क है और यहां किस वर्ग का तो होता है तो फस्ट वी वर्ग या ग्यारमे वर्ग का धातू है बच्चे आगे देखते किराना निवन में से किसका पृति रोधी रोधी अच्छ होता है कारा सौ ओम असिी्व बल्ब ठीक है साथ ओम तो सो ओम या असी ऑम बल्ब या साथ ओम बच्चे पी पराबर क्या होता है फिय स्कुएर बटै आर है ना प बराबर भियो स्क्वाइर बार निम्मे से किसका विदूत पृतिरोध उच्छ है बच्छे किसका विदूत पृतिरोध उच्छ है धान दीजे को संपर किसका विदूत पृतिरोध उच्छ है बच्छे है तो पृतिरोध उच्छ है इसमें क्या करना है तो बच्चे ठेक है विदुत पृति रोध कौन सा उच होगा सो ओम असी ओम या साठो तो सो ओम ज्यादा है इसमें क्या बात करना है बच्चे हमको लगा सक्ती निकालना है कुछ निकालना ही नहीं है यहां कि कौन सा प्रतिरोध ज्यादा होगा तो सो उम्ब वाले बलब का प्रतिरोध ज्यादा होगा प्रतिरोध क्या होता बच्चे तो प्रतिरोध आपको पता होगा प्रतिरोध जो है थे विदु धारा के मार्ग में अवरोद है निए गेते हैं जब दो य continues धिक्व पिर्ति सिणोस को एक समारे बिंदु के बिच जोड़ा जाता है यह समारे बिंदू के बीच जोड़ी है समारे पिर्फ मेंदुन के बीच जोड़िये के कैसा हो जाएगा तीघ से समंतरक्रम हो बच्चा समंतरक्रम किनेशन होना है और आध मणुष्य का नाम है और या altreक इस तो ग्यानी मानब है, ग्यानी मानब कहलाता है, और ग्यानी मानब प्रित्वी पर कब आया, ग्यानी मानब, बच्चे 40,000 वर्सपूर प्रित्वी पर आया था, बच्चे 40,000 वर्सपूर प्रित्वी पर आया था, बच्चे 40,000 वर्सपूर आया बच्चे ग्यानी मानब प्रित याद रखिये, बार-बार ये question आपसे पूछता है हाँ, बच्छे, सुबा भी चलता है एक time है, बच्छे, एक time है morning में, morning में 7.45 से साड़े 8 बजे तक और दूसरा time है, साड़े 11 से, चेके सबा 12 तक, बच्छे है न, आगे बढ़ता है दो time है, दो time में class अभी चल रहा है, एक हो गया 7.45 to 8.30 और दूसरा है, 11.30 to, ठेका, 12.15 आणा, ध्यान में रखे बिटाए आगे बढ़ते हैं कारा भोजन की उर्जा को किस में मापा जाता है, बच्छे, भोजन की उर्जा को हम कैलोरी में मापते हैं और इसे मापने के लिए हम किसका प्रियोग करते हैं तो भोजन की उर्जा को कैलोरी में मापने के लिए हम यूज करते हैं कैलोरी मीटर का प्रियोग करते हैं और एक कैलोरी बराबर क्या होता है तो एक कैलोरी बराबर होता है 4.2 जूल बचे 4.2 जूल होता है और 1 जूल बराबर क्या होता है 0.24 कैलोरी होता है तो यह ध्यान में रखी अगा महत्पूर्ण है नहीं लगे तो मैंसे किस तत्तो को एकका बोरोन के रूप में जाना है तो कि आपको मेंडलीफ ने तो बहुत सारे तत्तो को अलग-अलग करके आपको आवर्सानी में रख दिया बचे जिसमें तीन तत्तो बड़ा फिरमस है पहला ठेक एकका एकका बोरोन दूसरा बचे एकका एलमुनियम एकका सिलिकॉन एकका सिलिकॉन बचे सिलिकॉन और दूसरा क्या है एकका एलमुनियम ये तीन तत्तो को रखा था किसने तो मेंडलीफ ने बचे एलमुनियम ये तीन तत्तो को मेंडलीफ ने ठीका अवर्सानी में एकका नाम से रख दिया बचे एकका नाम से रख दिया था तो एका बरोन को एका बरोन को गेलियम और एका सिलिकोन को जर्वेनियम कहा जाता है एका बरोन को हम क्या कहते हैं गेलियम बच्चे एका सिलिकोन को जर्वेनियम जर्मेनियम और आपको एका बरोन को एसकेंडियम कहा जाता है एसकेंडियम, बाद में जब खोजा गया, तो ये सकेंडियम था ये जर्वेनियम था और ये क्या था? गेलियम था बच्छे तो कहा हो गया एककाबोरोन को क्या नाम दिया? एसकेंडियम ये तीन तत्म को आपको मेडलीफ ने एकका नाम से अपने आवरसाणी में रखा था तो एकदम ध्यान में रखना बच्चा बहुत important है चले, हाँ BPC teacher में भी सब जगर काम आएगा, science, science होता है चले, vitamin C का सबसे सम्रिद्ध स्रोत कौन होता बच्चे तो vitamin C, देखे, दूध में दूध में, ठेकर, vitamin C vitamin C, और लोहा नहीं पाए जाता है, FE, नहीं पाए जाते हैं, एकदम याद रखना बटा, नहीं पाए जाते हैं, protein जो है आपको, vitamin B B का बहुत बड़ा स्रोत होता बच्चे, इसमें आपको vitamin B12, ठेकर, vitamin B6, vitamin B5 यह सब बहुत ज़्यादा मात्रा में vitamin B9, यह सब बहुत मात्रा में पाए जाता है, निम्बू में साट्रिक एसीड होता, या vitamin C इसमें होगा बच्चा, vitamin C को ठेकर, दाल में क्या होता, protein protein का ब्रहद स्रोत होता, दाल हाना, vitamin C, vitamin C को हम ascorbic acid कहते हैं, ascorbic acid कहा जाता है एकदम ध्यान में रखेगा, और यह बड़ा important हो गया बच्चे, यानि answer हो जाएगा, C नमबर होगा, तो यह आज का session है, बच्चे daily अभी class चल रहा है, नफीस फातिमा जी, ठेकर, C नमबर एकदम सही है बच्चा, vitamin C को ascorbic acid कहते हैं, ascorbic acid और इसकी वज़ा से क्या होता है, तो असकर भी रोग होता है, चले मिलते हैं next class में, आप लोग कम से कम like और subscribe जरूर कर लिजे चैनल को बच्चे, ठेक अगर चाहते हैं, आपके सर regular आपको पढ़ाते रहें, तो आप like और subscribe जरूर कर दीजे चैनल को, चले मिलते हैं next season में, जय हिंद, जय भारत